हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त रचित। आज मैं आपको एक नए बिजनेस के बारे में बताने जा रहा हूं, जो बिज़नेस को मैं खुद भी करता हूं, ठीक है दोस्तों, और एक अच्छी खासी अर्निंग लेता हूं। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मेरे काफ़ी सारे काम हैं, बिजनेस हैं, जिनसे मैं अर्निंग करता हूं। आप एक बिज़नेस को तो आप जानते ही हैं, जिसमें मैं chemical मैन्युफैक्चरिंग करता हूँ, cleaning products and car care product polishing का मैन्युफैक्चरिंग करता हूँ। दोस्तों उसी से रिलेटेड मेरे और भी काम है, मैं आपको वन बाय वन सारे ही काम अपने दिखाऊंगा, ठीक है दोस्तों। और उन बिजनेस आइडियाज़ को आपको भी बताऊंगा कि जो मैं प्रैक्टिकली करता हूँ वो सब चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा, ताकि आप उसको, आप उस बिज़नेस को अगर आप करना चाहें तो आप बहुत आसानी से आप उसको कर सकते हैं, बहुत अच्छी अर्निंग ले सकते हैं। दोस्तों ये जो बिज़नेस है इनमें क्या है कि आपको बहुत कम कंपटीशन देखने को मिलेगा। इसमें कंपटीशन इसलिए कम होता है कि इस, इन बिज़नेस की जानकारी बहुत कम लोगों को होती है, ठीक है दोस्तों। तो मैं ज़्यादा समय न लेते हुए आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताता हूँ। दोस्तों ये जो बिज़नेस है ये है आ, sofa dry cleaning का बिज़नेस है। इसमें आप कोई भी चीज़ ड्राई क्लीन कर सकते हैं, जैसे कि कार ड्राई क्लीन करनी होती है वो आपकी कार ड्राई क्लीन भी हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। और आपके सोफ़े ड्राई क्लीन हो जाएंगे। सोफ़े जैसे कि आप कोई सिनेमा थिएटर है आप उसके भी सोफ़े का कॉन्टैक्ट ले सकते हैं, जैसे कि मैं लेता हूँ। और होटल्स में जितने भी सोफ़े होते हैं, ठीक है दोस्तों, होटल हो गए, हॉस्पिटल्स हो गए, और भी काफ़ी सारे एरिया हैं जैसे बैंक्वेट हॉल्स हो गए, वहाँ बहुत सारी चेयर होती हैं, ठीक है दोस्तों। और ये sofa dry cleaning का काम ऐसा है कि दोस्तों हमेशा आपको काम इसमें कंटिन्यू मिलेगा ही मिलेगा। होटल हॉस्पिटल में सोफ़े हमेशा गंदे रहते ही रहते हैं, क्योंकि वहाँ हज़ारों लोग पर डे शादी होती हैं, हॉस्पिटल में हज़ारों लोग बैठते हैं, तो अलग-अलग टाइप के दाग और इनकी वजह से ये चीज़ें गंदी होती हैं और तो इनको साफ़ करवाना पड़ता है, ठीक है दोस्तों। इनकी मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड है। और मैं आपको बताता हूँ, मैं जो सोफ़े का चार्ज लेता हूँ वो 200 से 250 रुपये पर सीट लेता हूँ, ठीक है दोस्तों। जैसे कि हम लोग के घर में फाइव सीटर सेवन सीटर सोफ़े होते हैं, तो हम लोग अगर फाइव सीटर सोफ़े का जो चार्ज लेते हैं वो हज़ार रुपये लेते हैं, घर में आके क्लीन करके जाते हैं, ठीक है दोस्तों। उसमें हमें मशीनरीज लगती हैं, हम लोग फुली मशीनराइज ही करते हैं। जैसे कि अभी आप वीडियो में आगे देखेंगे कि हम जो स्क्रब करने की जो मशीन होती हैं, अगर आप वैसे अगर किसी कंपनी के परचेस करते हैं वो 40 से पचास हज़ार रुपये में खाली आपको मशीन आएगी, ठीक है दोस्तों, इससे स्क्रब करने की। अगर आप हमारे द्वारा जो मशीन है आप उसको देख के ऑनलाइन अगर लेना चाहते हैं तो मैं उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, ठीक है दोस्तों। मैं किसी कंपनी का ऐड नहीं कर रहा हूँ, अगर आपको लगे वो बहुत ईजी चीज़ है। अगर आपको लोकल में ही वैसे तो वो मशीन मिल जाएगी जो ड्रिल टाइप की आप देखेंगे वीडियो में, आपको बता देता हूँ अभी, वो मशीन आपको वैसे तो मिल जाएगी अभी आपको लोकल में ही। उसका जो स्क्रब का टूल ब्रश होगा वो भी आपको अमेज़ोन में आसानी से मिल जाएगा, 500 से 600 रुपये में मिल जाता है।
ठीक है दोस्तों, और जो vaccume cleaner है वो भी आप चाहें तो कहीं से भी ड्राई एंड वेट वाला कोई भी वैक्यूम ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है जो मैं यूज़ कर रहा हूँ वो भी यूज़ करें। बट मेरा वाला मैं क्या है, आपको स्पेसिफिकेशन देख लीजिएगा कि आपको हज़ार वाट की सक्शन पावर का वैक्यूम चाहिए जो पानी और ड्राई बहुत आसानी से खींच ले। ठीक है दोस्तों, आप इन चीज़ों का बारीकी से ध्यान रखेंगे। थोड़ा मशीन आप वैक्यूम जो है छोटी कैपेसिटी का लीजिएगा, इससे कि आप अगर स्कूटी या बाइक में इसमें जाते हैं तो आपको कंफर्टेबल फील हो। बड़ा अगर लेंगे तो आपको हो सकता है कि ऑटो ऑटो करने की ज़रूरत ना पड़े, तो आप कोशिश करिएगा छोटा लीजिएगा, क्योंकि dry cleaning के उसमें छोटा वैक्यूम ही सक्सेस हो पाता है। दोस्तों जो ये मशीनरीज आएंगी, जैसे कि स्क्रब करने वाली मशीन है, वो भी पाँच से छः हज़ार रुपये के बीच में आ जाएगी। और दोस्तों जो vaccume cleaner है वो भी सात से आठ हज़ार के बीच में आएगा। टोटल ओवरऑल दोस्तों जो कॉस्ट आएगी आपको बीस हज़ार के अंदर आपको पूरा आपका बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बीस हज़ार में आप बिजनेस पूरा सामान लेके, chemical लेके आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें कोई ट्रेनिंग की ज़्यादा बहुत बड़ी ज़रूरत नहीं है। ठीक है दोस्तों, आप video में देख के ही आप इसको बहुत ईजीली कर सकते हैं। तो आप छोटे छोटे कॉन्टैक्ट लेके अपना काम करिए, बहुत अच्छा मार्जिन है इसमें। इसमें आप पर डे के दो से तीन हज़ार रुपये तो पर डे के आपके फिक्स हैं। अगर आप अच्छा काम करते हैं, एक या दो साल बाद दो से तीन हज़ार रुपये पर डे के फिक्स हो जाते हैं, क्योंकि इसमें काम ही इतना होता है। बट ये है कि आपका, आपको दूसरे बड़े एरिया में भी जाना पड़ेगा, जहाँ मेट्रोपोलिस वाले जो एरिया रहते रहते हैं, जिससे कि आपको का, काम अच्छा मिले। क्योंकि वहाँ पे दिवाली के टाइम पर इतना ज़्यादा लोगों का रस रहता है इसको क्लीनिंग कराने के लिए, सोफ़ा क्लीनिंग, घर के ऑल टोटल क्लीनिंग के लिए भी आपको कॉन्टैक्ट मिल सकता है, जैसे कि हम लोगों को मिलता है। तो हम लोग जब कहीं सोफ़ा क्लीनिंग के लिए जाते हैं तो मेरे स्टाफ को कांटेक्ट मिलता है, फिर मैं आके उनसे डील करता हूँ, जिससे कि मैं उन कस्टमर को समझा पाता हूँ कि हम लोग घर में टोटल क्या क्या क्लीन करते हैं। तो अपना पैकेज समझाता हूँ, जिससे हमें पूरा क्लीनिंग का पैकेज मिलता है। दोस्तों अगर होम क्लीनिंग से रिलेटेड भी अगर आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मैं आपको हमेशा पूरी हेल्प करूँगा। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले हम एस लेंगे और उसके बाद हम ले रहे हैं, ये मैंने मिक्सचर एक तैयार किया हुआ है एसिड सलरी बेस द्वारा। ठीक है दोस्तों, अब जो तीसरा chemical है ये है डिटर्जेंट एंजाइम, ठीक, जिसको मैं अपना chemical बना के अलग अलग मिक्सचर द्वारा यूज़ करूँगा। इसका एक कंसनट्रेट तैयार नहीं करता हूँ मैं, अलग अलग तीन chemical मिला के करता हूँ। सबसे पहले देखिए दोस्तों, मैंने एस एल एस पंद्रह लीटर की बाल्टी में एस एल एस ऐड कर लिया है और मैं दूसरा अपना एसिड सलरी बेस तैयार है। एस एल एस और एसिड सलरी बेस मेरा फॉर्मिंग और क्लीनिंग के काम आएगा। दोस्तों तीसरा जो ये है एंजाइम, ये मेन आएगा स्टेन रिमूवर के काम आएगा। जितने भी सोफे में दाग वाग होंगे वो सब रिमूव करेगा। अभी हम बाल्टी में देखिए इसको हिला के इसको फॉर्मिंग इसकी जनरेट कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, और chemical बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। ये देखिए दोस्तों, एक जो सोफ़ा है उसका एक सैंपल है, ये बहुत गंदा है।
तो अब हम इसको स्टार्ट कर रहे हैं। सबसे पहले हम लोग दोस्तों फॉर्म लेंगे एक और chemical से उसको गीला करके सोफ़े में एकदम स्क्रब करेंगे, जिससे chemical सोफ़े की जो गंदगी होगी वो chemical द्वारा निकल के बाहर बैठ जाएगी। ठीक है दोस्तों, जिसने, जिससे हमें सोफ़ा साफ़ करने में बहुत आसानी होगी। आप सब इस, मेरी वीडियो को इसको पूरा देखिएगा। जब आप पूरा देखेंगे तभी आप सोफ़ा क्लीनिंग का प्रोसेस समझ पाएंगे और क्लीनिंग करने में आपको बहुत आसानी रहेगी। ठीक है दोस्तों, अभी देखिए हमारी एक साइड से मशीन चल रही है। दोस्तों ये जो मेरा vaccume cleaner है कार्चर का, मैं इसको यूज़ करता हूँ। इसके बारे में भी आपको पूरा डीपली अभी बताऊँगा। तो दोस्तों देखिए हमने अभी chemical डाला था थोड़ी देर पहले, अब हम इसको मशीन द्वारा स्क्रब कर रहे हैं। स्क्रब करने से दोस्तों जो भी इसके अंदर की गंदगी होगी वो निकल जाएगी। हम लोग पूरा मशीनराइज ही करते हैं। तो दोस्तों देखिएगा, आप भी अगर करते हैं, करेंगे तो ये मशीन आपको ऑनलाइन अमेज़ोन में मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, मैं इस मशीन का लिंक भी डाल दूँगा। इसमें दो टाइप के पैड भी आते हैं। अभी जो हम पैड यूज़ कर रहे हैं वो आप देखेंगे रेड है। ठीक है दोस्तों, तो जिस, जिसमें हार्ड कपड़ा लगा होगा सोफ़े में उसमें रेड यूज़ करेंगे, जिसमें ज़्यादा सॉफ्ट फैब्रिक लगा होगा दोस्तों उसमें हम ग्रीन यूज़ करेंगे। तो दोस्तों देखिए ये हम लोग कर रहे हैं। आप ये देखिए अभी हम लोग शैम्पू को सोफ़े में डाल रहे हैं। ठीक है दोस्तों, हम आप चाहें तो उसको स्प्रे मशीन द्वारा भी आप इसको पहले स्प्रे कर सकते हैं, या आप इसको नॉर्मली ऐसे भी क्लीन कर सकते हैं। तो कि हम लोग दोस्तों ये शैम्पू डाल के सोफ़े में गीला कर रहे हैं सोफ़े को, ताकि जो इसके अंदर की गंदगी है वो आसानी से बाहर निकल जाए, बाहर ऊपर बैठ जाए स्टेन रिमूविंग के लिए। उसके बाद हम लोग Scrubber वाली मशीन यूज़ करेंगे और उसके बाद हम लोग वैक्यूम, वैक्यूम द्वारा उसके अंदर का जितना भी कचरा होगा वो हम लोग क्लीन करेंगे। तो जैसे कि दोस्तों आप देख रहे हैं ये लड़का अभी ये कर रहा है। अभी ये देखिए इसमें मशीन द्वारा, देखिए दोस्तों जो मैंने बताया था आपको कि अगर सॉफ्ट कपड़ा होगा तो आपको हरे कलर का पैड यूज़ करना है। तो दोस्तों ये हरे कलर का पैड है, इसमें नायलॉन ब्रशेस लगे हुए हैं। तो दोस्तों देखिए अब ये वैक्यूमिंग द्वारा सोफे की क्लीनिंग हो रही है, क्लीनिंग हो चुकी है। अब हम इसको वैक्यूम द्वारा जितनी भी अंदर पानी और वो होगा इसको हम सक कर लेंगे, सारी गंदगी हम लोग वैक्यूम में सक कर लेते हैं। दोस्तों इसी तरीके से sofa dry clean होता है। मार्केट में आप कहीं से भी, कहीं पे भी देखेंगे आप इसी प्रोसेस द्वारा sofa dry clean होता है। इसमें दोस्तों बहुत अच्छा मार्जिन भी है। मैं आप सब लोगों को ही बोलूँगा कि sofa dry clean cleaning का बिजनेस करें, बहुत अच्छा स्कोप है। जितने भी बैंक्वेट हॉल्स और सिनेमा हॉल, होटल्स, हॉस्पिटल, सब जगह ये सोफ़े होते हैं, इनकी डिमांड बहुत है। ठीक है दोस्तों, प्लीज़। और ये देखिए दोस्तों मेरा vaccume cleaner है, ये जो मैं यूज़ करता हूँ। अभी आप जो chemical आप ऑलरेडी देख चुके थे, यही तीनों ही chemical है जिनके द्वारा मैं sofa dry clean करता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब ये देखिए हमारा एक हद तक सोफ़ा पूरा एकदम ड्राई हो चुका है। आप देख सकते हैं इस सोफ़े में शाइनिंग भी आ चुकी है, स्टेन थे वो भी इसके रिमूव हो चुके हैं।
और देखिए इसको दोस्तों, एक सोफ़ा करने में हमें मुश्किल से पाँच से दस मिनट का टाइम लगता है, अगर दो लोग हैं तो। अगर अकेला आदमी अगर करता है इसको, अकेला भी आदमी कर सकता है, बट अकेला आदमी में थोड़ा टाइम लग सकता है। अगर आपका क्वांटिटी ज़्यादा है सोफ़े करने की तो अभी तो आप इसमें कम से कम दो लोग इसको प्लीज़ इसमें दो लोग करिए, ठीक है दोस्तों। अगर आप अकेले हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा लेट होगा लेकिन आपका सोफ़ा आराम से क्लीन हो जाएगा। जैसे एक घर में पाँच सीटर सात सीटर सोफ़े होते हैं, वो आप आराम से घर बैठे इसको अकेले जाके कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। इसमें करने के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया वैक्यूम, ड्रिल मशीन और यही चीज़ की ज़रूरत होगी। दोस्तों अगर मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए।